येस, आज हम करेंगे लॉग्रिथम, लॉग्रिथम एक ऐसा टॉपिक है जिसमें की हमेशा confusion होता है, हर टॉपिक में काम आने वाला टॉपिक है, और इसकी basic property clear होने से आप लॉग के questions को easily कर सकते हैं, और पूरी मैस में, पूरी मैस में, जो भी आप एक्जाम दे रहे हैं, इवन, चाए आप higher master rated exam दे, चाए आप lower master rated exam दे, लॉग वाला topic हमेशा मिलता है, और इसके questions जो होते हैं, simple होते हैं, बट कई बर confused हो जाते हैं, मतला कर आप JEE का exam दे रहे हैं, आप NIMSET का exam exam दे रहे हैं, आप India का exam दे रहे हैं, और भी कोई CDS का exam दे रहे हैं, cat का exam दे रहे हैं, हर जगे काम में अनवला topic है, तो मैं आपको log के कुछ special question के साथ इसकी basic theory बताऊंगा, जिससे topic भी आपका अच्छे से cover होगा और आपका confusion भी दूर होगा, एक idea लिखा मैंने question का, और इस तरह के question जैसे, if x and y are real number such that two times of log two y minus three x equal to log x plus log y, then x upon y, simple question है, but log में अक्सर confusion होता है, तो ये confusion ना हो, उसके लिए मैं पहले आपको कुछ basic property बता दू log की, log normally जो है वो calculation को short करने के लिए कुछ किया जाता है, तो अगर मैं बात करूँ कि log लेते कैसे, क्योंकि अगर आपको log की कुछ property आप revise कर लेंगे, तो ये topic आपका हमेशा के लिए strong हो जाएगा, सबसे पहले मैं बात करूँ कि a power x अगर equal to b लिखा है, और मैं बोलू log लें, तो क्या होगा, taking log both sides, तो log base ए b equal to x, यानि log में तीन चीज़े हैं, एक है base, एक है power, एक है coefficient, इसे मैं बोलता हूँ base, ये power और ये coefficient, जब हम इसका log लेते हैं, तो जो power का base है, मतलब जो base है, वो log का भी base बनता है, जो coefficient है, जो equal to है, वो log का coefficient बनता है, और power जो है, वो equal to में आगए, यानि कभी ऐसा लिखा हुआ है, कि 10 cube, equal to, हमें पता है 1000, मैं बोलू इसका log लो, तो log base 10, 1000 की value 3 होगी है, या कभी लिखा हुआ है, 5 की power 4, हमको पता है कितना, 625, मैं बोलू इसका log लो, तो आप बोलते, log base 5, 625, equal to 4, yes or no, anti-log इसका reverse process है, इसमें काफी अच्छे questions आपको करवाने वालों, पूरा session ध्यान से देखिएगा, अपने आप, मैं बिलकुँ sure हूँ कि इस topic के end होते होते, log के सारे concept cover हो जाएंगे, और फिर इसका use जहां-जहां होता है, हर topic में होता है, आप progression पढ़ रहे हैं तो होगा, binomial पढ़ रहे हैं तो होगा, calculus पढ़ रहे हैं तो होगा, puntitude पढ़ रहे हैं तो होगा, कहीं पे भी log का use हा जाता है, yes, जैसे मानली जे लिखा है, 6 का cube, आपको पता क्या होता है, 216, तो log base 6, 216 की value 3 होगी, anti-log इसका रहे हैं, बस पॉसे जे मानली जे कभी ऐसा लिखा, log base AB equal to C, तो क्या होगा बिटाँ, A power, या तक ना, जो log का base है, A power C equal to B, कभी लिखा है, log base XY equal to Z, then X power Z equal to Y, right, आप इसकी कुछ property देखते हैं, फिर question करेंगे, और साथ में मैं ये भी बताऊँगा कि domain range का basic logic क्या है, जिससे कि आपको कभी भी question में problem ना जाए, तो चलिए next बात करते हैं, next बात करता हूँ मैं, properties क्या-क्या होती है, आपने कई सारी property पढ़ी हैं, पर कहाँ पर कौन सी mistake करते हैं, वो बताऊँगा, और एक खाज बात आपने देखी होगी, कि जब हम questions करते हैं, calculus में in fact एक topic है, पूरा differentiation of logarithmic function, वहाँ पर भी बहुत use होगा, तो पहले properties की बात करें, तो number one, log m into n, आपने ये पढ़ा है, पर इसमें क्या mistake होती हैं, बताता हूँ, log m plus log n, right, जैसे log, इसको generalize करें, m into n into p, तो जाएगा log m plus log n plus of log p, या log, अब एक important बात, ऐसा कोई formula नहीं होता, मैं साथ में भी बताऊँगा, कहाँ का mistake होती, log m plus n not equal to log m plus log n, right, या अकसर mistake होती है, कई बार ऐसा लिखा होता है, log 2 plus log 3, जल्ले वाजी में हम लिख देते हैं, log 2 into 3, और फिर लिख देते हैं, log 5, ये ध्यान रखना ऐसा नहीं होता है, ये जो मैं cut कर दूना लिखके, ये आप लिखके cut जगू करना, ये जब आप exam दे रहे होंगे, तो आपको ये मेरी बात याद आएगी, कि सर ने ऐसा बोला था, उसका region समझ में आएगा, या माल लीजे, मैं आपसे बोलूँ, कि log, जैसे log 6 लिखा है, तो log 6 को लिख सकते हो, आप log, log 6 को लिख सकते हो, log 2 into 3, अब क्या होता है, कई बार, अब एक चीज़ बताता हूँ मैं आपको, कभी-कभी ऐसा होता है, आपको लगता है था, पर ये एक्चुल में नहीं, 1 into 2 into 3 लिखा है, 6 को ऐसा लिख सकते हैं, तो आप इसे ऐसा भी लिख सकते हो, log 1, log 1 बैसे 0 होता है, क्यों होता है बताऊँगा, log 2 और log 3, राइट, तो अब ये बात, ऐसा कई बार लोग बोलते हैं, कि सर एक्चुल में log 6 था, हमने उसको ऐसा लिख दिया, log 1 plus 2 plus 3, और फिर हमने उसको ऐसा लिख दिया, तो वो बाई चांस, कि 1 into 1 into 2 into 3, 6 होता है, और 1 plus 2 plus 3 भी कितना होता, 6, पर ये इसके वज़े से नहीं होता, यानि हम plus के लिए कोई formula यूज़ ना करें, बाकी कभी-कभी कुछ value में, इसलिए same हो जाता है, वो आपको समझ में आ गया होगा, जैसे मैं बोलूँ आप से कि log 4, में वो multiply से बना, क्योंकि 2 into 2 भी 4 होता, 2 plus 2 भी 4 होता, इसलिए ऐसा हो गया, पर आपको मैं सला ये दूँगा, कि आप घ्यान रखिए, plus के लिए कोई हमारे पास formula नहीं होता, multiply में ही होता है, चलिए next question की, next property की बात करूँ, अच्छा, ये property आपको बहुत काम आने वाली है, इन में कहां कहां mistakes होंगी, वो बताता हूँ चलूँगा, जिससे आपको कोई problem ना जाए, जिससे मैं बात करूँ, log m yn, क्या होगा log m yn, log m minus of log n, right, log m minus log n, next, अब बात करते हैं, log m power n, अगर power, coefficient में कोई power है, तो हम ऐसा लिख सकते हैं, इसको n log m, okay, इसी लिए आप जान दीजिए, क्या होता है, जैसे मैंने आपको लिखा, कि log base 5 into 625 equal to 4, ये कैसे लिखा वो बताता हूँ, log 5, ये हो गया 5 power 4, और आ गया आ गया, तो log 5 5, log 5 5 1, तो अब याद रखेगा, a power, अगर 1 लिखा हो, तो क्या होगा, a बिटा, इसलिए अगर हम इसका log लें, तो log base a 1, यानि आप हमारे पास एक concept आ गया, कि log का base, और coefficient सेम हो, तो result is always 1, जैसे मैं बोलू, log 3 3, then 1, log 5 5, then 1, log 6 6, then 1, यह हो गया, next बात करते हैं, next बात करता हूँ, कि माली जै ऐसा दिया हुआ, log, m by n तो आपने लिख दिया, n log m, पर कभी कभी, base में भी power होती, यह formula हम कई बार कम यूज़ करते हैं, यह भी करना आना चाहिए, log base a power p, into m power n, यह coefficient है, यह base है, तो क्या होगा, coefficient की जो power है, वो multiply में आईगी, base की जो power है, वो divide में, यानि आप ऐसा लिख सकते हैं, n by p, log base a m, तो कभी ऐसा लिखा हुआ हुआ, ओ मालो, log base 8, यह सब question आये हुए, मैं आपको साथ पर जब बताता हूँ, तो क्यूंकि मेरा experience है, इतने सालों के अलग-अलग exams के papers देखे हुए है, तो मैं आपको यह बता पाऊँगा, पढ़ाते हो साथ में, कि किस तरह के आगे चलके questions बनेंगे, अब जैसे यह लिखा है, तो आप इसको speedly लिख सकते हो, log base 2 का cube into 2, है ना, अब यह हो गया, 1 by 3, log base 2, 2, base और coefficient same, तो result is 1, कभी ऐसा लिखा हो, log base 81 into 3, ठीक है, क्या कर सकते हो बताऊ, आप लिख सकते हो, 3 power 4 into 3 power 1, क्या आएगा, 1 by 4, log base 3, 3, then 1 by 4, log base 3, 3, 1 हो गया, तो बचा क्या, 1 by 4, यह clear है बत, चलिए, अब next and most important concept, जिसमें हम ध्यान नहीं देते, वो होता है, base changing, अब base changing से ही, मैं आपको logic बताऊँगा, कि log का base क्या नहीं हो सकता, log base A, B, को हम लिख सकते हैं, log B upon log A, log base A, B को क्या लिख सकते हो, log B upon log A, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर base जो चाहें, वो ले सकते हैं, तो अगर हम X लिखना चाहें, तो X भी लिख सकते हैं, अब यहाँ से दो concept निकल के आएंगे, कि हमने अभी दो मिट पहले पड़ा, अच्छा, कभी भी याद रखेगा, कभी भी याद रखेगा, अगर मैं बोलू, A power 0 क्या होता है, तो आप बोलेंगे, A power 0 सर 1, मैं बोलू इसका log लो, तो आप बोलते हैं, log base A, 1 equal to 0, यानि, आप कभी भी log 1 निकालेंगे, तो 0 होगा, log 1 is always, 0 कोई भी बेस हो, चाए बेस 3 हो, चाए बेस 5 हो, जो भी बेस हो, तो इसका मतलब यह हुआ, कि जब हम base changing formula बनाते हैं, यहाँ से domain और range का concept भी बता रहा हूँ, आप में से हो सकता है, किसी को domain range ना पता हो, पर domain और range का मतलब basic बता दू, domain मतलब होता है, input set of all possible value of x, when function is defined, range मतलब होता है output, यानि input ऐसा दिये जाता, जिस पर function defined हो, और उसके corresponding result को हम range बोलते हैं, यह हम domain range में पढ़ेंगे function में, just for idea दिया आपको मैंने, तो अगर जैसे लिखा हुआ, log base a b, है ना, क्या लिखा हुआ मानलो, log base a b, तो क्या होगा, कि आपने इसे ऐसा लिखा, log b upon log a, अब एक चीज़ समझ लीजे, कि अगर थोड़ी देर के लिए मानलीजे, a 1 होता, तो क्या होता, आप ऐसे ही लिख रहे होते, log b upon log 1, और log 1 0 हो जाता, और upon में 0 होने पर, upon में 0 होने पर, यह not defined हो जाता, yes or no, तो एक चीज़ समझ में आई, अब मैं आपको यहां से, मैं concept के साथ ही आपको पढ़ाऊंगा पूरा, तो अब आपको एक चीज़ यहां पर समझ में आई, कि अगर, y equal to, log base a b लिखा है, तो a की value कभी भी, a की value कभी भी, one नहीं हो सकती, यह पहला logic आपको समझ में आया होगा, दूसरा, क्या base या coefficient नेगेटिफ हो सकते हैं कि नहीं, यह भी हम logic से समझा, हम किसी भी number की power निकालें, हम 10 power 2 निकालें, हम 10 power minus 2 निकालें, हम 10 power 3 निकालें, हम 10 पावर माइनस 3 निकाले किसी भी नमबर की पावर चाहे पॉजिटिव हो तमझना जो बता रहा हूँ या निगेटिव हो रिजल्ट हमेशा पॉजिटिव होता है या सो नो इसका मतलब यह हुआ कि कोई भी पावर हम लेते हैं जब यहाँ पर तो हमें रिजल्ट पॉजिटिव मिलता है यस और नो तो इसका मतलागर मैं आप से बोलूँ इसका लॉग लो बेटा तो आप बोलते हैं लॉग बेस है और यह पॉजिटिव नमबर अच्छा कोई भी ऐसी पावर नहीं है माइनस इंफिनिटी के लावा जिसको रखने पर रिजल्ट जीरो मिलता है इंफिनिटी इंपूट नहीं होता तो एक और बात समझ में आई कि ये जो बी है ये जो बी है ये जो बी है वो हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए यानि बी इस ऑल्वेज गेटर देन जीरो आप रिजन समझो कई बार क्या होता है हमें ये पता ही नहीं होता क्यों हो रहा है मैं आपको डारेक्ट क्यों नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि धीरे धीरे आपके concept बिल्ट करते को करवाऊंगा तो आपको जल्ली समझ में आएगा तो यहाँ पर एक बात समझ में आई कि y equal to log base a b तो यहाँ पर b क्या होगा b होगा greater than 0 yes or no अब b greater than 0 का मतलब हुआ कि negative नहीं हो सकता region आपको समझ में आ गया कि यहाँ पर जो भी result हो चाहे power positive हो सुनो चाहे power positive हो चाहे power negative result तो positive आएगा और यह जब हम log लेते हैं तो यह log का coefficient बनता है तो इसका मतलब यह result कभी negative नहीं हो सकता एक बात अच्छा अगर हम base changing से देखें तो base भी log का coefficient बन सकता है base भी log का coefficient बन सकता इसका मतलब यह भी negative नहीं होगा logic भी है ये भी negative नहीं होगा साथ में क्या नहीं होगा one तो इसका मतलब हमें दो चीजे और यहाँ पर समझ में आई कि जब हम log पढ़ते हैं ये बात बहुत कम समझ में आ पाती कई बात ये सबसे important चीजे कि जब हम log पढ़ते हैं तो log y equal to जब ऐसा लिखा होता है log x base कुछ भी ले लो चाहे हो तो a b ले ले चलो तो अब आपके लिए एक concept बनाने को हो गया आगे तक के लिए कि इसमे a b greater than 0 होना चीए और a not equal to 1 b होना चीए यानि log का base जीवन भरियाद रखो लोक का base positive ही होगा और 1 नहीं होगा why? क्योंकि log 1 0 था और b हमेशा greater than 0 ही होगा ये दो बाते अगर आपके दिमार पर रहेंगी तो complete exam में आने वाले question आप से गलत कभी भी नहीं होंगे clear है बत? यानि आपको इतना सा एक बात ध्यान रखना है कि log का base कभी भी negative नहीं होगा और 1 नहीं होगा और coefficient भी कभी coefficient भी कभी negative नहीं होगा उसका region भी base power से log की जो definition है उससे बना हुआ है इसलिए जब कभी ऐसा लिखा होता है normally जब हम calculus पढ़ रहे होते हैं मैं इस topic को अभी इस point of view से नहीं पढ़ा रहा हूँ मैं इस point of view से पढ़ा रहा हूँ कि आप कोई भी exam दोगे या आपके काम आने वाला आप J दोगे तो भी आप NDA दोगे तो भी NIMSET दोगे तो भी CTS दोगे तो भी CAD दोगे हर जगे काम आएगा और इस level पर पढ़ाऊँगा कि आप उसके previous years के questions खुद भी कर पाएंगे तो माल लो मैंने लिखा है Y equal to log X तो आप एक चीज़ समझ में आ गई कि X is always greater than 0 ठीक है? अभी base नहीं दिया माल लो base एक अले और base अगर एक अलो तो A not equal to 1 और A greater than 0 यह आप एक थम दूल जैसा बना ले यह बात आप एक थम रूल जैसी बना ले और क्यों? क्योंकि मैंने region बताया कि log base X लिखा है तो आप इसे चाहें तो base changing से log X अपान log यह लिख सकते हैं base जो मर्जी वो लिख लो 10 लिख लो E लिख लो आप लोग जब math पढ़ते हैं higher math तो exponential function होता है अगर log का base E हो तो इसे natural log बोलते हैं और अगर log का base 10 हो तो इसे general log बोलते हैं यानि यह हो गया 10 base के साथ इसके लावा base कुछ भी हो सकता except 1 and negative तो यहां पर एक चीज़ समझ में आ गई होगी आपको कि अगर माल लो A की value 1 होती तो log 1 is always 0 एक question यह हमेशा दिमाग में आता है क्या log का result negative हो सकता है बिलकुल हो सकता है अगर मैं आपसे बोलूँ कि 10 power अगर मैं आपको बोलूँ कि 10 power minus 6 है तो आपको पता ही होगा 1 upon या चलो minus 4 छोटा ले लेते है 1, 2, 3, 4 मैं बोलू इसका log लो तो आप जब log लेते तो क्या होता बिटा log 1 upon 10,000 equal to minus 4 तो देखो result negative हो सकता है yes or no एक और बात इसको base 10 के साथ लिया माल लो इसको ऐसे भी सोच सकते थे log base 10 1 minus log base 10 10,000 तो log 1 0 होता है log base 10 10 power 4 तो देखो क्या हुआ यह आ गया 4 और यह हो गया log base 10 10 यह हो गया 1 तो क्या बचा minus 4 तो आप किस धंग से देखते हैं इसके उपर बहुत कुछ depend करता है अगर आप इस धंग से देखना है किस पर कि ऐसे log लेके तो भी result negative कहा है और यहां पर भी इसलिए एक general बात बता देता हूँ जो आपके आगे के लिए काम आएगी कि अगर कभी ऐसा दिया है अगर कभी ऐसा दिया है y equal to log x तो याद रखेगा इसकी domain जो होती है वो होती है 0 to infinity इसे ऐसे भी लिखते है और इसकी range जब बात करते हैं तो वो होती है minus infinity से plus infinity अभी log में जब अइप नहीं पड़ेगी पर एक general idea दिया मैंने आपको कि ये ध्यान रखना है आपको अब मैं बच्वी property जो है थोड़ी सी और है जो मैं question के साथ बताऊंगा जल्ली समझ में आएगा और साथ में question की solving approach भी आपको clear होगे है ना तो आप कुछ questions करते हैं देखे क्या है जैसे ये question दिया है और बहुत ही simple तरीके से करेंगे tough setup questions भी आपको बहुत ही simple तरीके से आप हम solve करेंगे देखे क्या दिया हुआ है दिया हुआ है two times of log two by minus three x equal to log x plus log y then x upon y आपको x upon y बताना है क्या करेंगे इस very simple अभी मैंने बताया साथ में property जो बताऊंगा m log n होता है log n power m right तो आप यहां पर चाहें तो ऐसा भी लिख सकते है log two by minus three x का whole square इसको log n plus n मैं हमेशा आप देखते हो formula साथ में लिखता हूँ जिससे की formula याद रहे हमेशा याद रखना log लगता बहुत इजी है question भी ऐसा लगता हो जाएंगे पर competitive में गलत हो जाते है क्योंकि उसका originally base के लिए नहीं होता इसलिए दिक्कत होती है तो वह आपको नहीं होगी दिक्कत यह हो गया कितना log x into y दोनों तरब के log गए इसे anti-log भी बोलते हैं cancel हो गए तो 2y minus 3x का whole square equal to xy आप इसे ऐसा भी बोल सकते है 4y square minus 12xy plus 9y square equal to xy या इसे ऐसा भी बोल सकते है 4y square minus 13xy plus 9y square equal to 0 अब इसको आप factor बनाओ तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं 4y square minus 4xy minus 9xy plus 9y square equal to 0 क्या common इसमें से 4y तो y minus x और यहां से क्या common minus 9y ठीक है minus 9y या प्लस ले लो यह मैं आपने लिया क्या common स्वारी बेटा यह x square था 9x square 4y square minus 12xy plus 9x square yes तो आप इसमें से क्या common आपने इसमें से ले लिया minus 9x common तो क्या मिला y minus x अब इसका मतलब y minus x into 4y minus 9x equal to 0 अब बहुत सारे कंसेप्ट समझाना है इसका मतलब x equal to y और इसका मतलब x upon y equal to 4 by 9 yes or no अब अगर x equal to y हुआ माल लो थोड़ी देर के लिए x equal to y हुआ तो ये negative बच जाएगा क्योंकि y की जगे x रिक्ट हो गया और log कभी भी negative defined नहीं होता तो इसका मतलब ये possible नहीं है इन factor में एक तो इसका मतलब x की value केवल और केवल 4 by 9 होगी अब मैं आपको बताता हूँ क्या होता है देखने में बहुत simple था इसमें option लिखा हो सकता था कि x equal to y x upon y कितना होगा अगर मैं देखूं अगर मैं देखूं x upon y तो one तो option ये भी हो सकता था one 4 by 9 one और 4 by 9 और none अब अगर आप one लगा देतें तो one में आपको समझ में आया है ये log में ध्यान रखना पड़ता तो mistake कहा होती है वो बताऊंगा कि log के question के answer आ जाते है पर हमें उसकी domain range को भी देखना होता है हमें उने verified भी करना होता है तो आपने जब ये देखा कि आपने one रखा आपने देखा जब इसमें आपने one रखा तो one रखने पर वो caution नहीं हो सकता solve क्योंकि ये log negative हो जाएगा ये defined नहीं होगा अब आप सोचोगे यहां रखने में क्या दिक्कत है सर यहां नहीं रख सकते अब आप एक और चीज़ समझना जो बताना चाहते हो कुछ बच्चे यहां रखने की कोशिश करेंगे one अब जब यहां one रखोगे तो ये एक तरह से ऐसा मिला और ये भी मिला ऐसा और minus one का square one तो आप बोलोगे सर क्यों नहीं हो सकते equal हैं तो बट बट अब यहां पर important एक concept शीखना चाहिए आपको कि क्या mistake होती है अकसर देखिए मैं हमेशा एक बात बता दूँ कि जब पढ़ाता हूँ तफ से डफ questions तक ले जाओंगा आपको पर start basic से करता हूँ foundation से करता हूँ और यही एक आदत अगर आपने अपने अपना develop कर ली आप कोई भी exam दो मैं sure हूँ आप उस exam को qualify कर लोगे अगर आपका base foundation किलियर है एक rules बिलकु किलियर है जितना उपर जाना है उतना ही नीचे भी जाना पड़ता है मतलब जितनी height पर आपको building मनानी उतने ही उसका foundation बना ची यह सेम बात हर जगे apply होती है तो होता क्या है कि हम कई बार इन छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान नहीं देते और मैं इन ही छोटी छोटी चीज़ पर ध्यान देता हूँ इसलिए आज मैं देखूँ तो आज impetus गुरू कुल से हर जगे का बच्चा जुड़ा हुआ है और सबसे खास बात है ऐसी कोई city नहीं ऐसी कोई बड़ी city मतलब दिल्ली बॉम्बे के तो सबसे आदा बच्चे जुड़े हुए है वो इसलिए कि जब आप पढ़ते हो कहीं तो आपको समझ में आता है यह basic तो cover हुई नहीं था और जबकि इसके बज़े से ही आपसे आगे mistakes हो रही है तो मैं आपको एक बात बोलूँगा पढ़ाई ऐसे करो कि आपका basic बहुत अच्छे से clear है अब जो मैं बात बताने वालों सुनिए क्या होता है अगर कभी ऐसा लिखा हो A B equal to B C तो A B minus B C equal to 0 B common लिया तो A minus C तो B not equal to B equal to 0 और बिल्कुल ठीक है है ना बट कभी ऐसा लिखा हो अब होती है गरबर तो भी cross multiply जही है बन गया अब कोई बच्चा यहाँ पर ऐसा लिख सकता B common लेके कि सर B equal to 0 और A equal to C किसी ने यह लिख दिया समझाओ बस गरबर हो गई उसके concept clear नहीं यह कौन सी form है P by Q P by Q है तो B not equal to 0 होगा क्या होगा B not equal to 0 होगा क्योंकि upon में इसमें original form जो होती है हमें हमेशा original form देखना चाहिए यह original form है यह तो इसमें एक बात पकी है कि यह 0 नहीं होगा तो equal to C only होगा जबकि इसमें दोनों होंगे यह छोटी छोटी बात है तो आपने अगर यहां रखा तो satisfy कर जाएगा पर original question यह नहीं था original question यह था यहीं रखना था आपको जब ही आपका सही होता नहीं तो आपका गलत हो जाता अब 4 by 9 में कोई दिकत नहीं है मतलब आप x के place पर 4 by 9 रख दीजे आपको सही answer मिल जाएगा तो यह छोटी-छोटी बाते हैं जो मैं अभी बताऊंगा और भी तो आप यह ध्यान रखिए कि जब आप यह question topic करें या कोई भी topic मैसका करें तो उसका बहुत strong base बनाए उसके बात करेंगे तो आप से कभी भी mistake नहीं होगी note कर लिजे yes next question देखते देखिए next question में क्या बोला गया है if log base 10 2 log base 10 2 power x minus 1 and log base 10 2 power x plus 3 are 3 conjugative term of an ap then the value of x अब देखिए question कहने को यह log का है पर यह question exam में जब आया होगा तो इसे progression का भी मान सकते है log का भी तो log के साथ यही होता है हर जगे useful topic है इसलिए मैंने बोला कि इस topic को बढ़ाते समय आपको हर exam में काम आने वाला topic और बहुत सारी चीज़े समझनी होती और बहुत जगे इसमें concept भी काम आते हैं logic भी जैसे इस question को अगर मैं समझू तो मैं इसको option से भी कर सकता हूँ यह का base और पावर का base सेम हो तो बचा हुआ कोफिशेंट यानि a power log base AX हो तो केवल X अगर a power m log base AX हो तो this is x power m यह काम में आने वाला है अगर आप इसमें देखें तो base 2 है तो बहुत chances है कि आपका answer base 2 वाला हो जैसे यह एक base 2 वाला है इसके chances बहुत हैं मतलब अगर आप option से करना चाहें लॉजिक से तो बिल्कुल कर सकते हैं अगर मालो में यह logic थोड़ी देर के लगा था तो मैं आपको एक idea देता हूँ फिर method से बताता हूँ log base 10 2 log base 10 2 power log base 2 5 समझाने के लिए लिखा या आप मत लिखना आप देखो 4 2 जा कितना होता है 8 होता है वो स्वारी 16 और मतलब AP की condition और यह 2 log 4 के बराबर होगा तो यही अंसर करेक्ट है यानि log का अगर concept एक बार बन गया एक बार अगर अच्छे से concept बन गया तो मैं आपको एक बात बिल्कुल surely बोल सकता हूँ कि आप कई question को केवल logic से भी कर सकते हैं बस एक बार proper concept बनने की जववत होती है तो यहाँ पर एक बात समझ में आई आपको कि इसको method से भी करवाता हूँ कि क्या किया मैंने अच्छा आप एक बात याद रखिए कि AP में अगर ABC AP में बोला है तो इसका मतलब 2 भी equal to होता है A plus C तो आप देखो क्या हुआ कि जब आपने log base 25 रखा तो 2 times of middle term equal to first or last term होना चाहिए आप देखो log M into N लग क्या तो यह हो गया log 16 और यहां M power N है तो यह भी log 16 दोनों equal है इसलिए यह answer correct है यानि आपके अगर concept clear होते तो आपको इसमें method की जववत नहीं पड़ती आप इसक इसको अगर मालो आप method से करना होता तो क्या करते है वह बताए तो three conjugate term कहा था लगाता था और एपी बोला है तो एपी की condition ही होती है आप इसे method से करते तो ऐसा करते है two times of mid term equal to first term plus last term yes or no तो यह कितना हो गया log base ten two power x minus one का whole square equal to log base ten two into two power x plus three m into n लगा दिया यहां पर अब दो formula एक साथ लगाएं बस थोड़ा से यहाद रखी जैसे यहां log m plus log n this is log m plus log n या m log n equal to log n power n right अब दोनों log गए तो two power x minus one का whole square equal to two into two power x plus three अब क्या करोगे अब आप चाहो तो थोड़ी देर के लिए two power x को y मान सकते हो अगर आपने two power x को y माना तो क्या होगा यह कुछ ऐसा हो जाएगा y minus one का whole square equal to two into y plus three अब बस y की quantity equation solve करना होगा तो क्या होगे y square minus two y plus one equal to two y plus six तो y square minus four y minus five equal to zero अब इसके factor बना लो y minus five y plus one equal to zero तो y minus five equal to zero y plus one equal to zero तो y equal to five y equal to minus one ठीक है y नाम की कोई चीज़ तो थी नहीं मैंतर इसलिए भी बताना ज़्यूरी होता है कि आप concept नहीं तो कैसे बिल्ड करेंगे अब बताओ क्या होगा तो आप बोलोगे two power x equal to minus one यह possible नहीं है क्योंकि किसी भी power का result negative नहीं होता तो यह root reject two power x equal to five taking log जो मैंने आपको तरीका बताया था तो log base two five equal to x सीदा सीदा यह result आ गया clear है बात नोट कर लिए अच्छे से yes next question देखते हैं देखिए next question क्या है अब next question में देखिए बोला है इसको simplify करना one upon one plus question simple है one upon मैं आपको वो questions बताऊंगा जिससे आपके log के actual में concept भी clear हो जाएंगे और आप question भी जी लिए कर पाएंगे one upon one plus log base a b c one upon one plus log base b a c one upon one plus log base c a b अगर आप ध्यान दें तो इसमें b c है और यह अगर मैं चाहूं तो इसको को ऐसा लिख सकते हूं one plus base engine से log b c upon log a अगर बेस कुछ न लिखा तो कोई भी मान सकते हूं 10 मान सकते हूं default base मान सकते हूं yes or no अब एक चीछी बताइए मैं चाहूं तो one को क्या लिख सकते हूं लॉग अपॉन लॉग एक पार्ट सॉल्व कर रहा हूं भी फाइदा इन दोनों काल्सियम लॉग हुआ तो आप बताओ नीचे की नीचे ही क्या होगा स्टैप भी कम लिखना है लॉग ए तो यह हुआ लॉग ए प्लस लॉग b c अच्छा इसी को अगर थोड़ा और सॉल्व करें तो यह हो डुगी वन अपॉन लॉग एंप फ्लस लॉग एंग लॉग में टो ए बी-सी अपार लॉग ए तो एक तरह से यह उपर चला गया तो लॉग ए अपार लॉग a-b-c आया क्यों बिटा इसका मतलब यह भी भी रिजल्ट आयगा यनि इसका रिजल्ट आया log c upon log a b c अब तीनों कालसियम क्या आ गया concept build के लिए दिया question log a b c तो क्या होगा log a plus log b plus log c तो यह finally क्या मिलेगा log a b c upon log a b c इस दोनों cancel तो result will be 1 clear रहे बात यानि इसको फिर से आप बेटा break करोगे तो ऐसा लिखते है log a c upon log b और इस 1 को लिख लेते हैं log b upon log b तो यह result आ जाता similarly यह result आ जाता note कर यह next question करते हैं फिर yes next question देखते हैं देखें क्या है 1 upon log base 2 n plus 1 upon log base 3 n plus 1 upon log base 4 n up to 1 upon log base 55 n n greater than 1 दिया है कितना भी हो सकता है यहाँ पर 55 से ज़्यादा भी हो सकता है option दिये हुए है option की जबती है बहुत ही simple से logic पर बेज देखें यह 2 है यह 3 है यह 4 है यह 55 है तो इसका मतलब हम सीधा सीधा लिख सकते हैं इसका result 1 upon log base factorial में 55 n कैसे देखें बहुत ही simple logic इसको base changing से लिखते तो 1 upon log n upon log 2 लिखते है बिटा log 2 पर आ जाता है तो मैं यहां पर direct लिखता हूँ आप लिखते है log 2 by log n प्लस इसमें लिखते है log 3 by log n प्लस इसमें लिखते log 4 upon log n ऐसे चलता जाता हूँ यह लिखते log 55 upon log n yes or no आप 1 upon log n LCM आ गया तो यह आपको numerator कुछ ऐसा मिला 2 प्लस 3 प्लस 4 तो यह M N P क्यों हो जाएगा तो आप ऐसा लिखो गए 2, 3, 4 अप 255 upon log n आप से 1 नहीं है 1 तो multiply है कहीं भी मान सकते 1 से 55 मतलब factor 55 तो यह हो गया log factor 55 upon log n और मैंने भी आपको बताया था log a by log b दो चीजें इसको ऐसा भी लिख सकते हो log base b अगर उपर गया तो नीचे वाला base बनेगा नीचे आया यही चीज़ तो आप ऐसा भी लिख सकते हो 1 upon base a b तो आपको उपर हो सकता answer ऐसा दिया हो log base n factor 55 यह हो सकता answer ऐसा दिया हो log base 55 factor into n दोनों ही एक ही बात है जहां रखेगा log base a b equal to 1 upon log base b a तो आपको दोनों में से कोई भी एक answer दिया जा सकता है note करिए yes next question देखते हैं देखें क्या है find the value of 81 की power 1 upon log base 53 plus 27 की power log base 9 36 plus 3 की power 4 upon log base 7 9 अब इस question का answer बताना है question काफी simple है सबसे पहले ध्यान रखेगा यह upon में दिया मैंने अभी आपको बताया log a b equal to 1 upon log b पहले तो यह ध्यान रखेगा दूसरा जैसे एक चीज़ार रखे a power log base a x लिखा हो तो हमेशा result होगा x और a power m log base a x हो तो result होगा x power m तो जैसे यहाँ पर घ्यान दूँ तो यह 3 की power 4 है और इसको आप चाहो तो लिख सकते हो log base 3 5 यह 109 यह 3 की power 3 इसको लिख सकते हो log base 3 का square into 36 ही रहन दो अभी बाद में लिख देगा प्लस यह 3 की power 4 log base 9 7 यह 109 अब चाहे हैं तो मैं इसे ऐसा लिख सकता हूँ 3 power log base 3 5 की power 4 प्लस इसको मैं लिख सकता हूँ यह upon में 2 आ जाएगा multiply अच्छा यह 6 का square है तो ऐसा भी लिख सकते हूँ थोड़ा ध्यान दीजेगा न यह ऐसा है log base 3 square 6 का square तो मैं ऐसा लिख सकता था चाहूँ तो 2 by 2 log base 3 6 तो मैं चाहूँ तो डारेक्ट लिख देता हूँ 3 की power 3 और इसको क्या लिख सकता हूँ log base 3 6 प्लस 3 की power log base यह 3 का square लिख सकते हूँ चाहूँ था 4 3 का square by 7 अब देखिए क्या हुआ यह इससे cancel तो 5 power 4 यानि 6 25 यह 6 का क्यों मिलेगा एक तरह से बिटा तो 2 1 6 और यहां पर यह 2 divide हो जाएगा पहले ध्यान रखना ऐसा आएगा 3 की power 4 by 2 log base 3 7 है ना तो यह 2 बचेगा यानि 49 यह कितना हो गया 49 अब आप इन सब को add कर दो तो कितना आजाएगा 890 तो यह इसका right answer हो गया यानि lock के questions करने कभी भी tough अभी और भी practice करो questions की अगर property पर command है basic clear है तो आप बहुत easily questions को कर सकते हैं note करिए